Letter of intent to accept section seven sub clause one के according absolute and unqualified acceptance नहीं होता है। कई बार किसी ऑफ़र को एक्सेप्ट करने से पहले ऑफरी एक लेटर देता है जिसमें वो उसे मिले हुए ऑफ़र को एक्सेप्ट करने का इंटेंशन शो करता है। ऐसा लेटर ऑफरी तब दे सकता है जब ऑफरर ने अभी तक ऑफ़र के सभी कंडीशंस को फुलफिल नहीं किया है और इस सिचुएशन में offeree letter of intent to accept देते हुए उस लेटर में ये बात मेंशन करता है कि वो उसके उस ऑफ़र को एक्सेप्ट करने का इंटेंशन रखता है अगर ऑफरर ऑफ़र के सभी कंडीशंस को फुलफिल करता है। यहाँ ये लेटर ऑफ इंटेंट कोई काउंटर प्रपोजल फॉर्म नहीं करेगा, क्योंकि इस लेटर में ऑफरी कोई नई कंडीशन नहीं इंट्रोड्यूस करता, बल्कि पहले से ही डिसाइडेड कंडीशंस की फुलफिलमेंट की बात करता है। इसे और अच्छी तरह से समझने के लिए हम इस टॉपिक के इलस्ट्रेशन को समझेंगे, जिसमें हम Hansa V Gandhi versus Deep Shankar Roy and others, जो 2013 का सुप्रीम कोर्ट का केस लॉ है, और Dibakar Swain versus Cashew Development Corporation, जो 2014 का सुप्रीम कोर्ट का केस लॉ है, को समझेंगे। Hansa V Gandhi versus Deep Shankar Roy and others case law में अलग-अलग अपीलेंट्स ने इस सेम केस के Fact के साथ अलग-अलग अपील की थी, इसलिए कोर्ट ने उन सभी का जजमेंट इसी अपील के अंडर दिया था। इसलिए यहाँ भले ही इस केस के नेम में एक ही अपीलेंट का नेम है, पर ये हेल्ड सभी अपीलेंट्स के लिए है। अब हम इस केस के Fact को समझते हैं। तो इस केस में रिस्पोंडेंट टू, जो कि एक डेवलपर है, वो एक हाउसिंग सोसाइटी के साथ एग्रीमेंट करता है, जिसके अकॉर्डिंग वो उस हाउसिंग सोसाइटी के लैंड को डेवलप करेगा और उसके बाद जो फ्लैट्स बनेंगे उन्हें इंटेंडेड परचेजर्स को बेचेगा। इंटेंडेड परचेजर्स का मतलब यहाँ उन परचेजर्स से है जिन्होंने फ्लैट्स के कंस्ट्रक्शन से पहले ही अपने लिए फ्लैट रिजर्व करवा लिया था, यानी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जाने के बाद इनका फ्लैट खरीदने का इंटेंशन है, इस बात को ये सिग्निफाई करते हैं। इसलिए डेवलपर कुछ इंटेंडेड परचेजर्स को लेटर ऑफ इंटेंट इश्यू करता है। इस लेटर ऑफ इंटेंट के अकॉर्डिंग अपीलेंट्स ने फ्लैट्स के रिजर्वेशन के लिए 88,000 रुपीज़ पे किया था। उन्हें फ्लैट का पूरा प्राइस इंस्टॉलमेंट्स में पे करना था, जो कि 22,000 रुपीज़ था, और पूरे प्राइस के पेमेंट के बाद ही डेवलपर और इंटेंडेंट परचेजर्स या अपीलेंट्स के बीच एग्रीमेंट ऑफ सेल एग्जीक्यूट होगा और साथ ही दो या उससे ज़्यादा इंस्टॉलमेंट्स पे नहीं करने पर रिजर्वेशन कैंसिल हो जाएगा।
इसके बाद सभी अपीलेंट्स ने इंस्टॉलमेंट्स भरना स्टार्ट कर दिया, लेकिन हाउसिंग सोसाइटी के ऊपर किसी कारण से कुछ लोगों ने सूट फाइल कर दिया था, जिसके कारण कुछ सालों तक कंस्ट्रक्शन स्टार्ट नहीं हुई और इस डीले के कारण कंस्ट्रक्शन का खर्च भी बढ़ गया। इसलिए डेवलपर ने फ्लैट की ओवरऑल प्राइस और इंस्टॉलमेंट को बढ़ा दिया, जिसे 22,000 से 38,500 कर दिया। इस बढ़े हुए इंस्टॉलमेंट्स और प्राइस को अपीलेंट्स ने अपोज किया और इंस्टॉलमेंट भरना भी बंद कर दिया और इसके साथ ही ट्रायल कोर्ट में डेवलपर के अगेंस्ट स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का सूट फाइल कर दिया। यहाँ ट्रायल कोर्ट का जजमेंट अपीलेंट्स के फेवर में आता है और डेवलपर को फ्लैट्स अपीलेंट्स को देने के लिए डायरेक्ट किया जाता है। लेकिन इस सूट को फाइल करने से पहले जब अपीलेंट्स ने इंस्टॉलमेंट भरना रोक दिया था, तब लेटर ऑफ इंटेंट के कंडीशन के अकॉर्डिंग ही डेवलपर ने उनके रिजर्वेशन को एक लेटर के द्वारा कैंसिल कर दिया और उन फ्लैट्स को दूसरे बायर्स को बेच दिया, जिन्हें हम सबसीक्वेंट बायर्स कहते हैं। आगे बढ़ने से पहले हम ये देख लेते हैं कि सबसीक्वेंट बायर्स कौन होते हैं। मान लीजिए किसी ए नाम के पर्सन की कुछ प्रॉपर्टी है और वो उस प्रॉपर्टी को पहले किसी बी नाम के पर्सन को बेचता है और फिर उसी सेम प्रॉपर्टी को किसी सी नाम के तीसरे पर्सन को भी बेच देता है। तो यहाँ सी को हम कहेंगे सबसीक्वेंट बायर। तो इस केस में डेवलपर ने सेम फ्लैट को बेचने के लिए अपीलेंट्स से भी इंस्टॉलमेंट्स ली और उसके बाद दूसरे बायर्स को भी बेच दिया। तो यहाँ हम उन्हें सबसीक्वेंट बायर्स कहेंगे। इन सबसीक्वेंट बायर्स में से एक इस केस लॉ में रिस्पोंडेंट वन है। तो ट्रायल कोर्ट का जजमेंट अपीलेंट्स के फेवर में आने पर इन सबसीक्वेंट बायर्स ने हाई कोर्ट में अपील की, जहाँ डिसीजन इन सबसीक्वेंट बायर्स या रिस्पोंडेंट वन के फेवर में आता है और डेवलपर को नाइन परसेंट पर एनम के इंटरेस्ट के साथ अपीलेंट्स को पैसे वापस करने का डायरेक्शन दिया जाता है। इसके बाद अपीलेंट्स ने लास्ट में सुप्रीम कोर्ट में अपील की। यहाँ अपीलेंट्स ने अपना कंटेंशन दिया कि सबसीक्वेंट बायर्स ने फ्लैट्स खरीदने से पहले ही इस फ्लैट की ठीक तरह से इंक्वायरी नहीं की थी। अगर उन्होंने ऐसा किया होता तो उन्हें डेवलपर के द्वारा अपीलेंट्स को इश्यू किए गए लेटर ऑफ इंटेंट के बारे में पता चल जाता। इसलिए subsequent buyers bonafide purchasers with consideration नहीं है। बोनाफाइड का मतलब गुड फेथ होता है और यहाँ ये जो टर्म है बोनाफाइड परचेजर्स विथ कंसिडरेशन, इसे ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट 1882 में डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है।
हम यहाँ उन्हें ज़्यादा डीप न एक्सप्लेन करते हुए उसका बेसिक मीनिंग इस केस की बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए समझेंगे। तो टीपीए में ये बताया गया है कि अगर किसी प्रॉपर्टी के सबसीक्वेंट बायर्स हैं और वो subsequent buyers bonafide purchasers with consideration हैं, तो उन्हें भी उस प्रॉपर्टी से रिलेटेड किसी डिस्प्यूट को सेटल करते वक्त कंसीडर किया जाएगा। यहाँ बोनाफाइड से मतलब है कि उन बायर्स ने प्रॉपर्टी खरीदने से पहले ठीक से इंक्वायरी की थी, लेकिन इसके बाद भी उन्हें प्रॉपर्टी से रिलेटेड किसी डिस्प्यूट की जानकारी नहीं हो पाई। विथ कंसिडरेशन से मतलब है कि उन्होंने उस प्रॉपर्टी का प्राइस भी पे किया हो, यानी वो प्रॉपर्टी अगर उन्हें गिफ्ट में मिली होगी तब उस प्रॉपर्टी पर उनका कोई राइट नहीं माना जाएगा। तो इसी रूल पर बेस्ड अपीलेंट का कंटेंशन होता है। इसके बाद रिस्पोंडेंट वन यानी सबसीक्वेंट बायर्स अपने कंटेंशन में कहते हैं कि यहाँ अगर अपीलेंट्स और डेवलपर के बीच कोई भी एग्रीमेंट था तो उसका रजिस्ट्रेशन नहीं था, जो कि Maharashtra ownership of flats regulation of promotion of construction sale management and transfer act 1963, जिसे हम आगे केवल एक्ट करके रेफर करेंगे, के अंडर मैंडेटरी है। बिना रजिस्ट्रेशन के ये बात नहीं माना जा सकता कि प्रॉपर इंक्वायरी के बाद अपीलेंट्स को उनके बीच किसी एग्रीमेंट का नोटिस होगा। यहाँ नोटिस वर्ड का यूज़ इसलिए किया गया है क्योंकि टीपीए में प्रॉपर्टी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन को नोटिस कह के रेफर किया जाता है। और इसके साथ ही ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट के अकॉर्डिंग अगर किसी डॉक्यूमेंट का रजिस्ट्रेशन हुआ है तो ये बात प्रिज्यूम की जाएगी कि सभी कंसर्न्ड पार्टीज़ को उसके बारे में पता है। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट इस बात को भी नोटिस करती है कि ट्रायल कोर्ट में डेवलपर ने ये स्टेटमेंट दिया था कि एक लेटर के द्वारा डेवलपर ने उनके रिजर्वेशन को कैंसिल कर दिया था और यहाँ उनके बीच कोई एग्रीमेंट ऑफ सेल नहीं था, इसलिए यहाँ स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का क्वेश्चन ही नहीं अराइज होता। इन सभी कंटेंशंस के बाद सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के जजमेंट को अपहेल्ड किया और कहा कि डेवलपर के पास कुछ सिचुएशंस में प्राइस को बदलने और फ्लैट के एरिया को बदलने का राइट था। लेटर ऑफ इंटेंट में जो कंडीशन थी कि इंस्टॉलमेंट्स के कंप्लीट पेमेंट के बाद ही एग्रीमेंट ऑफ सेल एग्जीक्यूट होगा, ये कंडीशन फुलफिल नहीं हुई थी।
एक्ट के अकॉर्डिंग अगर अपीलेंट्स और डेवलपर के बीच कोई एग्रीमेंट हुआ था तो उसका रजिस्ट्रेशन रिक्वायर्ड था, इसलिए अपीलेंट्स का उन फ्लैट्स पर कोई राइट नहीं होगा। और इसके साथ ही रजिस्ट्रेशन के एब्सेंस के कारण रिस्पोंडेंट्स को उस एग्रीमेंट या Letter Of Intent की इंक्वायरी का कोई मौका नहीं मिला, इसलिए यहाँ ऐसा कोई प्रिजम्पशन नहीं है कि उन्हें उस एग्रीमेंट के बारे में पता था। और इसके साथ Letter Of Intent to Accept किसी पार्टी को एग्रीमेंट के लिए बाउंड नहीं करता है, क्योंकि इस Letter Of Intent में मेंशन्ड कंडीशंस के अकॉर्डिंग पूरा प्राइस पे हो जाने के बाद ही एग्रीमेंट होगा और Fact के अकॉर्डिंग यहाँ न ही पूरे प्राइस का पेमेंट हुआ है और न ही कोई एग्रीमेंट है। तो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट रिस्पोंडेंट्स या सबसीक्वेंट बायर्स के फेवर में आता है और डेवलपर को अपीलेंट्स के पैसे 12% पर एनम इंटरेस्ट रेट के साथ वापस करने के लिए डायरेक्ट किया जाता है। इसके बाद अब हम Dibakar Swain versus Cashew Development Corporation case law को समझेंगे। इस केस लॉ में रिस्पोंडेंट हर साल उस साल की काजू की फसल के लिए लैंडेई हिल कैश्यू प्लांटेशन से काजू तोड़ने का टेंडर इश्यू करता था। तो इसी तरह जनवरी 1998 में भी रिस्पोंडेंट ने टेंडर इश्यू किया, पर इस टेंडर में पिटिशनर के अलावा किसी ने अप्लाई नहीं किया। तो रिस्पोंडेंट्स ने उसी के साथ नेगोशिएशन किया और लास्ट में two lakh forty three thousand two hundred and seventy rupees का अमाउंट फिक्स हुआ। इस अमाउंट को पिटिशनर ने दो पार्ट्स में पे किया। इसमें से वन लाख रुपीस पिटिशनर ने इस टेंडर में पार्ट लेने के लिए दिए थे और बाद में उसने बाकी के one lakh forty three thousand two hundred seventy rupees भर दिए। लेकिन बोर्ड इस अमाउंट को बाद में बढ़ाना चाहता था, तो लास्ट में final amount two lakh forty eight thousand five hundred twenty rupees decide हुआ। तो अब पिटिशनर को five thousand two hundred and fifty rupees और देने थे, जिसके बारे में उसे एक एक्सेप्टेंस ऑर्डर के द्वारा बताया गया। इस एक्सेप्टेंस ऑर्डर के अकॉर्डिंग बचा हुआ अमाउंट पे करने के बाद तीन दिन के अंदर उसे एग्रीमेंट एग्जीक्यूट करना होगा। लेकिन उसी वक्त एक चक्रवाती तूफान के कारण वो पूरे काजू खराब हो जाते हैं, जिसके कारण पिटिशनर बचा हुआ अमाउंट नहीं पे करता और ना कोई एग्रीमेंट एग्जीक्यूट करता है, बल्कि वो एग्रीमेंट को कैंसिल करने के लिए कहता है और अपने पैसे वापस चाहता है।
पर इसके लिए रिस्पोंडेंट मना कर देते हैं और उसके पैसे जब्त कर लेते हैं, जिसके कारण पिटिशनर ने उड़ीसा हाई कोर्ट में रिट पिटीशन डाली। पिटिशनर के पैसे को फोरफीट करने का कारण बताते हुए रिस्पोंडेंट ने कहा कि टर्म्स एंड कंडीशंस के हेड के क्लॉज फोर के अकॉर्डिंग एक बार एक्सेप्टेंस ऑर्डर इश्यू हो जाने के बाद, यानी एक बार टेंडर एक्सेप्ट हो जाने के बाद किसी भी तरह की डैमेज की कंप्लेन को नहीं कंसिडर किया जाएगा। इसके बाद हाई कोर्ट का जजमेंट पिटिशनर के फेवर में होता है, जिसका कारण बताते हुए हाई कोर्ट बताती है कि केवल एक्सेप्टेंस ऑर्डर भेजकर यहाँ कोई कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म नहीं होता, यानी कोई एक्सेप्टेंस नहीं होता जब तक कि पार्टीज रिटन एग्रीमेंट को एग्जीक्यूट नहीं करती। कोर्ट ने आगे कहा कि एक्सेप्टेंस ऑर्डर केवल रिस्पोंडेंट की एक्सेप्टेंस की इंटेंशन को बता रहा था और यहाँ कोई कॉन्ट्रैक्ट एग्जिस्ट नहीं करता है जब तक कि उस एक्सेप्टेंस ऑर्डर के कंडीशन को फुलफिल नहीं कर दिया जाता। और क्योंकि यहाँ पिटिशनर का टेंडर एक्सेप्ट हुआ ही नहीं और कोई कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म हुआ ही नहीं, इसलिए रिस्पोंडेंट के पास उसके पैसे को फोरफीट करने का कोई राइट नहीं है। तो इस केस में एक्सेप्टेंस ऑर्डर एक letter of intent to accept था, जिसके साथ कुछ कंडीशंस बताए गए थे जिनके फुलफिल न होने के कारण यहाँ कोई कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म हुआ ही नहीं। तो इन दोनों ही case laws से ये बात क्लियर हो जाती है कि letter of intent to accept किसी भी ऑफर का Absolute And Unqualified Acceptance नहीं होता, बल्कि बस एक्सेप्टेंस की इंटेंशन को सिग्निफाई करता है। Absolute And Unqualified Acceptance के सभी टॉपिक्स की अंडरस्टैंडिंग के लिए आप इस प्लेलिस्ट को ज़रूर चेकआउट कीजिए। And if this video helped you then please like this video, Subscribe to Your Education Hub and Share this video with your friends. Thank you for watching.